सूप्रभात मेरे प्यारे बच्चो आशा करती हूं कि आप सब सुरक्षित होंगे और ओनलाइन क्लासेस की द्वारा पढ़ाई भी कर रहे होंगे तो आज हम बच्चो हिंदी पाठिय पुस्तिका पावनी से अंग और अह की मात्रा का पुन्रावित्ती करेंगे तो बच्चो पहले हम अंग की मात्रा का अभ्यास करेंगे और फिर अह की मात्रा करेंगे तो सबसे पहले बच्चो हम अंग की मात्रा से पांच शब्द बनाते हैं तो पहला शब्द क्या है बच्चो रंग, दूसरा शब्द संक, तीसरा शब्द गंगा, चोथा सब्द पंक, पाँचवा सब्द जंगल तो अब हम बच्चो अंकी मात्रा से बने चित्रों को देखते हैं, तो ये किसका चित्र है बच्चो, हंस, ये किसका चित्र है बच्चो, अंकूर, ये तीसरा चित्र किसका है बच्चो, अंगूर, ये चोथा चित्र किसका है बच्चो, बंदर तो अब हम बच्चों अंकी मात्रा से वाक्य बनाते हैं पहला शब पतंग तो बच्चों हम पतंग से क्या वाक्य बना सकते हैं? यह पतंग है दूसरा शब जंगल तो बच्चों जंगल से हम क्या वाक्य बना सकते हैं? शेर जंगल में रहता है तीसरा शब्द रंग तो बच्चों हम रंग से क्या वाक्या बना सकते हैं? यह लाल रंग की टोपी है तो बच्चों चौथा शब्द क्या है? संख कंचन संख बजा आशा करती हूं कि बच्चों आप सब मेरे साथ साथ दोहरा रहे होंगे तो बच्चों अब हम एक शब्दों में उत्तर देना करते हैं तो बच्चों देखते हैं पहला प्रश्ण क्या है? आज कौन सी पंचमी है? तो बच्चों इसका उत्तर क्या है? वसंद दूसरा प्रश्ण आसमान किस से भड़ा है? तो बच्चो इसका उत्तर है पतंग तीसरा प्रश्न भारत का क्या बज रहा था तो इसका उत्तर क्या है बच्चो संख आशा करती हूं कि बच्चो आप सब अंकी मात्रा को बार बार दोराएंगे और इसे याद भी करेंगे तो बच्चो अब हम अह की मात्रा का पुन्रावित्ती करेंगे तो बच्चो पहले हम पांच शब अह की मात्रा से बनाते हैं तो पहला शब अतः दूसरा शब प्रातः तीसरा शब पुनः चोथा सब प्राया पांचवा शब नमः तो बच्चो अब हम अह की मात्रा से बने चित्र को देखते हैं तो बच्चो ये क्या चित्र है? प्राता ये क्या चित्र है बच्चो नमः तो बच्चो अब हम बाक्य बनाते हैं तो पहला शब्द क्या है बच्चो? प्राता तो बच्चो प्राता से हम क्या बाक्य बना सकते हैं? मैं प्राता च्छ बजे उठता हूँ दूसरा शब्द दूसरा शब्द देखते हैं बच्चों क्या है नमः तो बच्चों हम नमः से क्या वाक्या बना सकते हैं बरो को नमः कर तीसरा शब्द प्राया तो बच्चों हम प्राया से क्या वाक्या बना सकते हैं वह प्राया स्कूल जाती है तो बच्चों हम अब एक शब्दों में उत्तर देना सीखते हैं तो बच्चों पहला प्रश्ण क्या है नंदनी कितने बजे सोकर उठती है तो इसका उत्तर क्या है बच्चों छ दूसरा प्रश्ण वह प्राया क्या करती है तो बच्चो इसका उत्तर है योगासन तीसरा प्रश्न नंदनी समय से कहां पहुचती है तो बच्चो इसका उत्तर है पाट साला तो बच्चो आशा करती हूँ कि आप सब इस पाठ अंग और अह की मात्रा को बार-बार दोराएंगे और इसे याद भी करेंगे तब तक बच्चों पढ़ाई करते रहे और सुरक्षित रहे